Hey everyone, welcome to my channel. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं how to crack Jamia BA political science और BA program entrance. इस वीडियो में हम सिलेबस देखेंगे entrance के लिए, उसके बाद हम बात करने वाले हैं सिलेबस को प्रिपेयर कहाँ से करें, कौन सी बुक बेस्ट रहेगी, और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताने वाली हूँ difference between programme courses and honour courses. बहुत सारे लोग BA program को अंडरस्टिमेट करते हैं because they don't know about it. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे सिलेबस। जामिया के साइट पे जो आपको बीए पॉलिटिकल और BA program के entrance के लिए सिलेबस मिलेगा वो कुछ इस तरीके से है। क्या क्या है उसमें? इंग्लिश है, रीजनिंग है, जनरल अवेयरनेस, सोशल अवेयरनेस। इसके अलावा कोई भी डिटेल नहीं दी गई है कि इंग्लिश में क्या पूछा जाएगा, रीजनिंग में क्या पूछा जाएगा, जीके में क्या पूछा जाएगा। ठीक है, इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। अभी आपको मैं बेसिक चीज़ें बता दूं एग्ज़ाम के लिए। आपके टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं इस एग्ज़ाम में और हंड्रेड मार्क्स कंटेन करते हैं। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, हंड्रेड मार्क्स कंटेन करते हैं। साथ ही साथ ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग होती है। जिन्हें नेगेटिव मार्किंग नहीं पता, let me tell you people कि अगर आपने कोई भी गलत क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो आपके सही क्वेश्चन से, सही आंसर से ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स deduct हो जाएंगे। ठीक है, तो ये था आपका basic information about the entrance. अभी हम देखेंगे सोशल अवेयरनेस में क्या पूछा जाता है, जनरल अवेयरनेस में क्या पूछा जाएगा, रीजनिंग और इंग्लिश में। जो एक बेसिक मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन अगर आपको मैं बता दूं, ऑफिशियल साइट पे कोई भी ऐसा डेटा मौजूद नहीं है, लेकिन प्रीवियस ईयर पेपर के एनालिसिस के बेसिस पे मैं कह सकती हूँ कि ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन इंग्लिश से आते हैं, ट्वेंटी रीजनिंग के आ जाते हैं, जनरल अवेयरनेस ऑलमोस्ट फोर्टी फिफ्टी होता है और सोशल अवेयरनेस ट्वेंटी का। ये कोई भी फिक्स डेटा नहीं है, मैं आपसे फिर से कह रही हूँ, ये हर साल अप एंड डाउन होते रहते हैं। कभी जनरल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा आ जाता है, इंग्लिश और रीजनिंग की क्वांटिटी कम होती है, कभी रीजनिंग और इंग्लिश की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा देते हैं ये। तो ये कोई फिक्स डेटा नहीं है, बट आप अपने माइंड में ये फिक्स करके चलना जो सबसे बड़ा पोर्शन कंटेन करता है वो जीके करता है, सोशल अवेयरनेस करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो के। अब हम देखेंगे एक एक सब्जेक्ट को कैसे प्रिपेयर करें। हम इंग्लिश से स्टार्ट करेंगे। इंग्लिश में दो पोर्शन पूछे जाते हैं आपसे, वोकैबुलरी और ग्रामर का पोर्शन। वोकैबुलरी कैसे प्रिपेयर करें, वोकैबुलरी में होता क्या है पहले ये जान लीजिए। इसमें आपसे सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, इडियम्स पूछे जाते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन वगैरह भी आ जाता है कभी कभार। तो इसको प्रिपेयर कैसे करें, मेरी एडवाइस ये रहेगी कि वन ये जो वोकैबुलरी वाला पोर्शन है ये आप एक दिन में नहीं प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा वर्ड्स आपके माइंड में फिट होने चाहिए, five five hundred, six hundred, one thousand words. तो ये एक दिन का काम नहीं है ना कि एक दिन हम लेके बैठ गए वोकैबुलरी तैयार हो गई। मेरी एडवाइस ये रहेगी आपके लिए कि आप एक टारगेट फिक्स करो। जब से आपने प्रिपरेशन करने स्टार्ट करी एक टारगेट फिक्स करो, डेली हम इतने वर्ड्स याद करेंगे, डेली आप ट्वेंटी सिनोनिम याद करो, ट्वेंटी एंटोनिम्स याद करो और इडियम्स याद करते जाओ। ठीक है, तो फर्स्ट काम क्या करना आपको, टारगेट सेट करना है और अपनी वोकैबुलरी को बढ़ानी है। दूसरा काम आप कर सकते हो एमसीक्यू की प्रैक्टिस।
मैं एक साइट बताऊंगी आपको, एग्ज़ाम वेदा करके एक साइट है, वहाँ पर जाइए। इंग्लिश वाले सेक्शन में आपको वोकैबुलरी पोर्शन के लिए काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, एमसीक्यूज़ मिलेंगे, तो वहाँ से आप प्रैक्टिस करते रहिएगा, उससे भी आपको काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है। मैं ये कब कह रही हूँ, जब आप फ्री बैठे हुए हो, आपके हाथ में फ़ोन है, तो आप ये काम कर सकते हो वोकैबुलरी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। अब जो ग्रामर वाला पोर्शन है पहले जान लीजिए ग्रामर में पढ़ना क्या है। सबसे पहले आपको अपने पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हैं उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं, फिर टेंस, डायरेक्ट इनडायरेक्ट और एक्टिव पैसिव, ये सारे चीज़ों के कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। इसके लिए आप यूट्यूब की हेल्प ले सकते हो, यूट्यूब से कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, अदरवाइज़ गूगल से आर्टिकल पढ़ के कर सकते हो। अगर आपको ये सब नहीं समझ आ रहा है तो आप अरिहंत या ल्यूसेंट की बुक ले लो जनरल इंग्लिश की, वहाँ पे जीके के जो इंग्लिश वाले क्वेश्चन है, इंग्लिश वाले पोर्शन है उसको प्रिपेयर कर लो, कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो और एमसीक्यूज से प्रैक्टिस करते रहो। ठीक है, तो ओवरऑल हमने क्या देखा, इंग्लिश की प्रिपरेशन हमें कैसे करनी है। वोकैबुलरी के लिए हम डेली टारगेट सेट करेंगे, प्लस ऑनलाइन एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे। ग्रामर पोर्शन में सबसे पहले हमें कॉन्सेप्ट क्लियर करना है पार्ट्स ऑफ स्पीच का और tense, direct indirect, active passive का। इसके लिए हम यूट्यूब का हेल्प ले सकते हैं, वरना हम अरिहंत या ल्यूसेंट की जनरल इंग्लिश की बुक फॉलो कर सकते हैं। One more tip from my side, special focus preposition पे बना के रखिएगा। अगर पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा जो चांसेस होते हैं आने के वो होते हैं प्रीपोजिशन के। कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो सबसे ज़्यादा चांसेस प्रीपोजिशन के होते हैं, तो उस पर स्पेशल फोकस बना के रखिएगा। अब हम बात करेंगे रीजनिंग की। रीजनिंग की प्रिपरेशन के लिए मैं एक ही चीज़ आपको एडवाइस करूँगी, प्रीवियस ईयर पेपर्स। आपको क्या करना है, पिछले पाँच साल के प्रीवियस ईयर पेपर उठाने हैं। अगर आपके पास नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी, वहाँ ज्वाइन करें और वहाँ पर मांगे, आपको मिल जाएगा। तो आपने क्या करना है, पिछले पाँच साल के प्रीवियस ईयर पेपर्स उठाने हैं, उसमें जितने भी रीजनिंग के क्वेश्चन दिए हैं, जितने भी पैटर्न के क्वेश्चन दिए, आप उसको सॉल्व करोगे। अगर आपको सॉल्व करना नहीं आता है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको वहाँ पे ब्लड रिलेशन का एक क्वेश्चन दिया हुआ है किसी ईयर में, तो आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, आप क्या करोगे, उसको गूगल करोगे how to solve blood relation question, या फिर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे how to solve blood relation question. इस तरीके से जितने भी टाइप के दिए हुए हैं रीजनिंग के क्वेश्चन पिछले पाँच साल के पेपर में, वो सारा कर डालो, आपको सारे पैटर्न आने चाहिए, बस उतना एनफ रहेगा। ठीक है, तो हमने क्या देखा, रीजनिंग कैसे प्रिपेयर करनी है। पिछले पाँच सालों में जिस जिस तरीके की भी क्वेश्चन आए हैं, जितने पैटर्न के आए हैं, उतने हम सॉल्व कर लेंगे और उतना हमारे लिए एनफ होगा। रीजनिंग बहुत हाई लेवल की नहीं होती है, मीडियम लेवल की रीजनिंग होती है, या फिर मैं कह सकती हूँ बेसिक लेवल की रीजनिंग होती है। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ी प्रैक्टिस करोगे आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करने वाले हैं सोशल अवेयरनेस और जनरल अवेयरनेस के लिए। स्टार्ट करेंगे करंट अफेयर से।
सोशल जनरल अवेयरनेस में क्या आता है, करंट अफेयर आता है। अच्छा, वो भी लोग जो ये सोच रहे हों कि पॉलिटिकल साइंस का पेपर है तो सिर्फ पॉलिटी के क्वेश्चन आएंगे, पॉलिटी के आएंगे, नहीं, ऐसा नहीं। यहाँ पे हिस्ट्री भी पूछी जाती है, ज्योग्राफी भी आएगी, इकोनॉमिक्स भी आएगी। तो हम स्टार्ट करेंगे करंट अफेयर से कि करंट अफेयर में हमें क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। उसके बाद हम देखेंगे पॉलिटिकल साइंस कहाँ से पढ़ें, हिस्ट्री कहाँ से पढ़ें, ज्योग्राफी कहाँ से पढ़ें। तो करंट अफेयर में जो आपको स्पेशल फोकस बना के रखना है वो कुछ एरियाज़ हैं, जैसे अवार्ड्स, अवार्ड्स रिसेंट में मिले हैं, नोबेल प्राइजेज़ हो गए, ऑस्कर अवार्ड हो गए, या टाइम्स मैगजीन वगैरह में कौन पर्सन ऑफ द ईयर बना, ये सारी चीज़ों को क्लियर रखिएगा। रिसेंट स्पोर्ट टूर्नामेंट हुआ है, कोई वर्ल्ड, वर्ल्ड कप हुआ है, कोई भी ओलंपिक हुआ है, कॉमनवेल्थ गेम हुआ है, उसके करंट अफेयर्स को आप प्रिपेयर रखिएगा। गवर्नमेंट स्कीम अगर कोई भी लॉन्च हुई है रिसेंट में तो उसका भी ध्यान दीजिएगा। एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन, जैसे रिसेंट में कोई इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट हुआ है, बायोडाइवर्सिटी डे, तो कब हुआ, थीम क्या था, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का क्या थीम था, इस तरीके के क्वेश्चन एनवायरनमेंट से रिलेटेड प्रिपेयर रखना। और अगर किसी स्टेट ने एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई स्कीम वगैरह लॉन्च की है तो वो भी ध्यान देना। फिर रिसेंट अपॉइंटमेंट्स, कौन सीएम अपॉइंट अगर हुआ है, कोई मिनिस्ट्री के मेंबर्स अपॉइंट हुए हैं, तो ये सारी चीज़ों के कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। और साथ ही साथ रिसेंट कॉन्फ्लिक्ट्स जैसे हुई हैं, कोई भी दो कंट्री के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुई हो या कंट्री के अंदर ही कॉन्फ्लिक्ट हुआ हो, तो उसको ध्यान रखना कि किसके किसके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुई। जैसे 2020-21 के पेपर में पूछा हुआ था, एग्ज़ाम के कुछ ही दिन पहले तालिबान वाला केस हुआ अफ़गानिस्तान में, और उन्होंने पेपर में पूछ लिया, 10 दिन के बाद ही पेपर था तो पूछ लिया वहाँ पर कि ये कहाँ हुआ, ठीक है। तो इस तरीके के कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह को क्लियर रखिएगा। अब मैं आपसे एक बात कहूँ, ये जो सामने आपको दिख रहा है ना, ये आपको मस्ट है पढ़ना, ज़रूरी है पढ़ना, लेकिन ये नहीं है कि बस इतना ही पढ़ना है। इसके साथ साथ आप करंट अफेयर के पोर्शन को पढ़ते रहो, ज़रूरी नहीं है बस यही आए। ये तो मैंने बस अपनी एनालिसिस से, प्रीवियस ईयर पेपर के एनालिसिस से बताया है, इसके अलावा बहुत कुछ पूछ सकता है, तो अपने आप को लिमिटेड नहीं रखना। फिर एक बात मैं बताऊंगी कि करंट अफेयर को प्रिपेयर कहाँ से करो। वो लोग जो ये सोच रहे हैं कि एक महीने का पढ़ के करंट अफेयर जामिया के entrance में सही हो जाएगा, तो वो गलत बात है, क्योंकि जामिया कभी भी पिछले एक महीने का करंट अफेयर नहीं पूछता है, वो बहुत पहले पहले के करंट अफेयर पूछते हैं। तो आपको क्या करना है, बेसिकली आपको करना है कि आप मंथली कंपाइलेशन देखोगे, पिछले एक साल के मंथली कंपाइलेशन देखोगे करंट अफेयर्स के, month month current affair, one month current affair के वीडियोज़ आते हैं या मैगजीन्स आती हैं, इन सब से आप प्रिपरेशन कर सकते हो। या फिर आप वन ईयर बुक ले लो जहाँ पे पूरे साल का करंट अफेयर रहता है, वहाँ से भी कर सकते हो आप। सबसे बड़ी चीज़ जो ध्यान रखनी है आपको, बस यही रखनी है कि जामिया में ये नहीं है कि आज entrance है तो उसके एक महीने पहले के ही करंट अफेयर आएंगे, और बहुत पहले पहले के आ सकते हैं। ये थी बात। आगे बढ़ेंगे, अब दूसरा सेक्शन देखते हैं कैसे प्रिपेयर करेंगे। अब दूसरा सेक्शन है पॉलिटिकल साइंस का।
पॉलिटिकल साइंस में एक्चुअली पूछता क्या है, ज़्यादातर articles, rights, duties, constitutional amendments जो इम्पॉर्टेंट हुए हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली जो हमारी है, लोकसभा, राज्यसभा, इनसे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आता है। इनफैक्ट हर साल आता है लोकसभा राज्यसभा से related. Commissions, important commissions, Kothari commission वगैरह जो हैं ये, और कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन जैसे फाइनेंशियल कमीशन, इलेक्शन कमीशन, इन सबको ध्यान रखना। पास्ट में जो इम्पोर्टेंट कमीशन हुए हैं उन सबको भी ध्यान से रखना। एग्जीक्यूटिव में हमारा क्या है, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, सीएम, इन सबको ओथ कौन दिलाता है, रिजाइनेशन किसको देनी होती है, ये सारी चीज़ें पढ़नी है आपको। फेमस केसेस जो हुए हैं, किसी दो जुडिशरी में अगर कोई फेमस केसेस है, दो लोगों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुई है तो वो ध्यान रखिएगा। और जुडिशरी में सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, उनके जजेस के एज, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। अब ये पढ़ना कहाँ से, इसके लिए सबसे ऑथेंटिक बुक और ऐसी बुक जहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा वो है लूसेंट की जीके। लूसेंट की जीके में आपको पॉलिटिकल वाले सेक्शन पे जाना है, वहाँ पर ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। मेरी एडवाइस ये रहेगी, मैं बार बार कह रही हूँ कि जितना लिखा हुआ है ये है मस्ट पढ़ना, मस्ट पढ़ना है आपको, इसके अलावा भी चीज़ें पढ़नी है, बस यही नहीं पढ़नी है। तो लूसेंट वाली जो जीके उसका पॉलिटिकल सेक्शन पूरा पढ़ डालो आप, आर्टिकल वगैरह पूरा नहीं पढ़ना, जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं बस वही पढ़ना। और ये जो लूसेंट की बुक है यहाँ से आप पॉलिटिकल्स की अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो, लाइन टू लाइन पढ़ना, ये एनफ होगा, ठीक है। अब जो जनरल अवेयरनेस में एक पोर्शन आता है, क्वेश्चन आते हैं, हिस्ट्री से भी क्वेश्चन आते हैं। ये थोड़ा लोगों को डाइजेस्ट नहीं होता है कि पॉलिटिकल पेपर, पेपर में हिस्ट्री क्यों आ रही है। इसी ईयर का पेपर देखोगे, ये 2022 वाला पेपर देखोगे अगर आप, तो इसमें इतनी ज़्यादा हिस्ट्री है कि पॉलिटिक्स से ज़्यादा हिस्ट्री के ही क्वेश्चंस हैं। तो हिस्ट्री में आपके तीन पोर्शन होते हैं, ancient history, medieval history and modern history. Ancient history में आपको क्या पढ़ना है मैं बताऊंगी। आप ज़्यादा फोकस हड़प्पन सिविलाइजेशन पे रखना, हड़प्पन सिविलाइजेशन के जितने भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन हैं वो कर डालो, और रिलीजन पे थोड़ा फोकस रखना, क्योंकि जो ओरिजिन हुए हैं वेरियस रिलीजन के, बुद्धिस्ट रिलीजन, जैनिज्म, इन सारे, ये सारे एंशिएंट हिस्ट्री के पार्ट है, तो यहाँ पे भी फोकस रखना। आपको ये सारे जो हिस्ट्री के पोर्शन है पूरे पढ़ने हैं ल्यूसेंट की बुक से, कहीं बाहर नहीं जाना। ल्यूसेंट की बुक उठाओगे, पहला जो बुक स्टार्ट है, बुक पेजेस जो स्टार्टिंग है वो हिस्ट्री से स्टार्टिंग है, तो आप एंशिएंट हिस्ट्री पे ज़्यादा टाइम नहीं दोगे, एंशिएंट हिस्ट्री पे ज़्यादा टाइम नहीं देना। यहाँ पे बस हड़प्पन सिविलाइजेशन पढ़ना और थोड़ा रिलीजन वाला पोर्शन देख लेना। जो फोकस आपको रखना है वो है मिडिएवल हिस्ट्री पे। मिडिएवल हिस्ट्री पूरी पढ़ डालो, मेरी मानो तो जो ल्यूसेंट की बुक में है जितना मिडिएवल हिस्ट्री दिया हुआ पूरा पढ़ डालो। सल्तनत कितने आए, कौन कौन उस सल्तनत के लोग रहे हैं, बैटल्स इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो हुए हैं, मिडिएवल के भी जैसे पानीपत किसके किसके बीच में हुआ, कहाँ हुआ, ये सारे बैटल्स किसके पोर्शन है मिडिएवल हिस्ट्री के, और बैटल ऑफ बक्सर वगैरह जो है रिसेंट के मॉडर्न हिस्ट्री के जो बैटल्स रहे, battle of Buxar, battle of Plassey कब हुआ, कहाँ हुआ, ये सारी चीज़ें पढ़नी है आपने। बुक एंड ऑथर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हिस्ट्री के जो बुक एंड ऑथर्स हैं, जैसे इंडिका बुक किसने लिखी, किसका पोर्शन है, ये मिडिएवल एंशिएंट हिस्ट्री का पोर्शन है, तो वहाँ आपको बुक में ल्यूसेंट की मिलेगा बुक्स एंड ऑथर के बारे में। तो जितने भी मिडिएवल वाले मॉडर्न वाले वो राइटर्स हैं उनकी बुक्स को याद रखना। फिर आप का है किंगडम एंड किंग्स, ये तो मैंने बता दिया कि सल्तनत जो भी आई है, जितनी भी सल्तनत आई है उसके किंग्स के नाम याद रखना। अब एक चीज़ मॉन्यूमेंट और आर्किटेक्चर्स कि ये मॉन्यूमेंट किसने बनवाया, ये पार्क किसने बनवाया। इस ईयर पूछा गया 2022 में शालीमार गार्डन जो कश्मीर में वो किसने बनवाया था, तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी आते हैं। मिडिएवल हिस्ट्री के मॉन्यूमेंट्स और आर्किटेक्चर एक बार देख लेना किसने कब बनवाया। फिर भक्ति एंड सूफ़ी मूवमेंट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर स्पेशल फोकस आपको सूफ़ी मूवमेंट पे रखना है। जैसे सिलसिलाज क्वेश्चन पूछता है, निज़ामुद्दीन, हज़रत निज़ामुद्दीन किस सिलसिला से ताल्लुक़ रखते हैं, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। तो सूफ़िज़्म वाला सिलसिलाज देख लेना, सूफ़ी फेमस फेमस देख लेना कि कहाँ से उनका रिलेशन रहा है। तो ये था आपका history, ancient history, medieval history. और इसके बाद आपको क्या करना है, मॉडर्न हिस्ट्री में आपको क्या देखना है, रिवॉल्ट्स और मूवमेंट्स जितने भी चले हुए हैं। रिवॉल्ट में क्या आ जाएगा, 1857 वगैरह का रिवॉल्ट, जितने भी रिवॉल्ट्स हुए, मूवमेंट्स देख लेना, जितने भी मूवमेंट हुए हैं, रिफॉर्मेशन मूवमेंट वगैरह। न्यूज़पेपर देख लेना, इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स कौन लिखता था, न्यूज़पेपर कौन पब्लिश करता था। बुक्स एंड ऑथर देख लेना, स्पेशली जो फेमस फेमस लोग हैं उनकी ऑटोबायोग्राफी, जैसे गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी क्या का क्या नाम है, जवाहरलाल नेहरू की ऑटोबायोग्राफी का क्या नाम है। फिर निकनेम्स देख लेना, निकनेम्स कहने का क्या मतलब है, अगर आपसे पूछ ले grand old man of India कौन है तो नहीं पता होता है, तो निक नेम्स लोगों के देख लेना, फेमस फेमस पर्सनालिटी के, important person, places and statues. Questions पूछा है स्टैचू ऑफ यूनिटी किससे रिलेटेड है, तो ये सारे प्लेसेस किससे एसोसिएटेड हैं ये देखना है आपको। और सेटलमेंट और गवर्नर जनरल, मेरा जो ये हिस्ट्री वाला सेक्शन पढ़ें कहाँ से, इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए बस ल्यूसेंट की बुक में जितना भी हिस्ट्री दिया हो उसको पढ़ डालो, ठीक है। इंडियन हिस्ट्री जितनी भी है, एंशियंट ज़्यादा नहीं पढ़नी है, एंशियंट में हड़प्पन सिविलाइजेशन बस पढ़ना, और मिडिएवल और मॉडर्न हिस्ट्री वाला जो सेक्शन है उसको पूरा पढ़ डालो, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है भाई कहाँ से क्वेश्चन आ जाए, तो हमें रिस्क नहीं लेना है, हमें सिलेक्शन अपना करवाना है, तो आप पूरा पढ़ डालो, एंशियंट को थोड़ा पढ़ना। फिर एक चीज़ और, वर्ल्ड हिस्ट्री पूछता है क्या? जी हाँ, वर्ल्ड हिस्ट्री से भी कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है। वर्ल्ड हिस्ट्री बहुत डीप में नहीं जाके पढ़नी है आपको, जो फेमस फेमस चीज़ें हुई हैं, जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ है, बोल्शेविक रेवोल्यूशन, ये सब कहाँ से एसोसिएटेड है, कब हुआ, तो फेमस फेमस जो इवेंट्स हुए हैं वर्ल्ड हिस्ट्री में वो देख लीजिएगा एक दफ़ा, बहुत डीप में जाकर नहीं पढ़नी है आपको।
हिस्ट्री के लिए मैं फिर कहूँगी ल्यूसेंट की जीके में जितनी भी हिस्ट्री दी हुई है, मिडिएवल मॉडर्न पूरी पढ़ना, एंशिएंट में सिर्फ हड़प्पन सिविलाइजेशन पे फोकस करना और वर्ल्ड हिस्ट्री में जो बेसिक इवेंट्स हुए हैं, इंपॉर्टेंट फेमस इवेंट्स, उनको देख लीजिएगा। अब हम बात करेंगे ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप इंडिया की फिजिकल ज्योग्राफी को क्लियर कर लेना, जो फैक्ट वाले क्वेश्चन है, जैसे इंडिया का northern most point, southern most point, eastern most point, ये सब फैक्चुअल क्वेश्चन जो है इन सबको प्रिपेयर रखिएगा। फिर इंडिया के रिवर्स, उनकी ट्रिब्यूटरीज, लेक्स फेमस फेमस हैं, नेशनल पार्क्स, डैम्स, बॉर्डर्स, दो कंट्रीज़ के बीच में बॉर्डर्स को क्या कहा जाता है, इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर को क्या कहा जाता है, इस तरीके से बॉर्डर्स वॉर्डर्स का कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। फिर विंड्स पे भी ध्यान दीजिएगा, विंड्स बहुत फेमस फेमस चलती रहती हैं, ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का पार्ट है, तो विंड्स पे भी फोकस बना के रखिएगा। ये था ज्योग्राफी के लिए। ज्योग्राफी के लिए भी आप ल्यूसेंट से पढ़ सकते हो, ल्यूसेंट में एनफ चीज़ें दी हुई हैं जहाँ से ज्योग्राफी की प्रिपरेशन कर सकते हो। और फिर आपका इकोनॉमिक्स वाला सेक्शन है। इकोनॉमिक्स के लिए क्या करना है आपको, सबसे पहली चीज़ देख लेते हैं पढ़नी क्या क्या है। इसमें क्वेश्चन जो आ चुके हैं अब तक वो थे गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज़, जितनी भी स्कीम्स निकली हैं गवर्नमेंट की। लास्ट ईयर था आत्मनिर्भर भारत के बारे में, डिजिटल इंडिया के बारे में, इस तरीके के जो स्कीम्स हैं इस ईयर में जल जीवन मिशन के बारे में पूछा हुआ था। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज़ आप देखना, साथ ही साथ ये भी पढ़ना आप कि वो पॉलिसी, वो स्कीम किस मिनिस्ट्री के अंडर लॉन्च हुई है, इस चीज़ पे भी फोकस बना कर रखिएगा। कुछ बेसिक इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, बेसिक टर्म्स जो होते हैं इकोनॉमिक्स के, लाइक इन्फ्लेशन क्या है, डिफ्लेशन क्या है, एस एल आर क्या है, सी आर आर क्या है, ये सारे ट्वेल्थ में पढ़ाए गए हैं आपको। लेकिन अगर ट्वेल्थ में आपने इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ी तो एक बार गूगल पे बेसिक इकोनॉमिक्स टर्म जाके सर्च कर लीजिएगा, ये सारी चीज़ें इन्फ्लेशन, S L R, C R R वगैरह क्लियर कर लीजिएगा। फिर आपका कुछ फेमस इकोनॉमिकल बॉडीज़ जो है इंडिया की, जैसे R B I, R B I की स्थापना कब हुई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, सेबी, सेबी का फुल फॉर्म क्या है, इसका हेडक्वार्टर क्या है, ये जो इकोनॉमिकल बॉडीज़ हमारे इंडिया में फेमस फेमस, उनके हेडक्वार्टर और उनकी डेट्स जो हुई हैं और इस्टेब्लिश होने की डेट्स, वो सारी आप देख लेना। इकोनॉमिक्स के लिए क्या कर सकते हो आप, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ और मिनिस्ट्री गूगल पे जाके सर्च करोगे, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉलिसीज़ वगैरह लॉन्च हुई हैं या जो पहले की फेमस रही हों वो सारे पढ़ लो, इकोनॉमिक्स के टर्म देख लो और बॉडीज़ को देख लो। इसके लिए गूगल सही रहेगा। लूसेंट में ज़्यादा जाके पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लूसेंट में बहुत अजीब इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन सही नहीं दिया हुआ है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो आप गूगल से इसको कर लोगे, आपका हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट सेक्शन की बात करेंगे, मिसलेनियस सेक्शन। ये आपको क्या करना है, ल्यूसेंट की बुक के लास्ट पेजेस पे जाने, वहाँ पे मिसलेनियस का सेक्शन मिलेगा। इसमें कैसे क्वेश्चन आते हैं, जैसे who was first लार्जेस्ट रिवर ऑफ इंडिया, इस तरीके के क्वेश्चन जो फर्स्ट वाला है, फर्स्ट इन इंडिया पढ़ लीजिएगा सारा, फर्स्ट कौन ये था कौन वो था, जितने भी क्वेश्चन होंगे। फिर बुक्स एंड ऑथर का एक सेक्शन दिया हुआ है, वो पूरा पढ़ लीजिएगा। बुक्स एंड ऑथर्स में कैसे पूछता है मैं फिर से बता रही हूँ, एक बार ऑटोबायोग्राफी पूछता है फेमस लोगों की, जो पास्ट के एंशियंट हिस्ट्री या मिडिवल हिस्ट्री के फेमस लोग रहे हैं, जैसे इब्न बतूता हो गया, अर्थशास्त्र के लिए ये सारे जो लोग हैं उनके बुक्स पूछ लेता है। और कुछ रिसेंट के जो राइटर हैं, रिसेंट के राइटर्स, उनके भी बुक्स पूछ लेता है। तो आपको ऑटोबायोग्राफी देखनी है फेमस लोगों की, पास्ट की जो बुक्स रही हैं फेमस उनके राइटर्स देख लीजिएगा। और रिसेंट में जो, रिसेंट नहीं मतलब इधर रिसेंट नहीं, लूसेंट की बुक में जो रिसेंट में दिया होगा, अ, फेमस लोगों का बुक वो देख लीजिएगा। म्यूज़िक देख लीजिएगा, म्यूज़िक, इस म्यूज़िक से कौन एसोसिएटेड है, मतलब शहनाई कौन बचाता है आपको दे दिया जाएगा। स्पोर्ट्स से रिलेटेड दे देते हैं क्वेश्चन की ये किस, ये पर्सन किस स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखते हैं, तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। ये सारे जो दिए हुए हैं लूसेंट की मिसलिनियस पोर्शन में दिया गया है, तो आप वहाँ से पढ़ लीजिएगा। लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट इंडिया का, वर्ल्ड का और हेडक्वार्टर्स जो डिफरेंट इंस्टीट्यूट हैं जैसे कि आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, इन सब के हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं, इन सब से भी क्वेश्चन आता है। तो इसको पढ़ना कहाँ है आपको, ल्यूसेंट की बुक में जाना है, मिसलिनियस वाला पोर्शन, इतनी सारी चीज़ें पढ़ लेना, बस इतना कर लो, इतना एनफ रहेगा, इसके अलावा नहीं करना कुछ, इतना करना आपको। सो, अब मैं आपको कुछ टिप्स दूंगी जो ज़रूरी है एक एस्पिरेंट के लिए। पहली चीज़ जो है, आपको प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा entrance के प्रिपरेशन के लिए। आप ये नहीं कर सकते हो कि पंद्रह दिन दस दिन में पूरे entrance की प्रिपरेशन कर रहे हो। भाई वही लोग पंद्रह दिन दस दिन में कर पाएंगे जिनका पहले से ये सब कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर आप एकदम बिगनर हो, आपने कुछ नहीं पढ़ रखा, तो आपको टाइम चाहिए होगा ये सारी चीज़ें पढ़ने के लिए। फिर यही होता है कि टाइम नहीं होगा, आपने प्रिपरेशन, आपके पास पिछले तीन महीने से टाइम थे लेकिन आपने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया और एग्जाम के दस दिन पहले पढ़ना स्टार्ट करो, फिर आपका सिलेक्शन की कोई गारंटी नहीं होती। भाई बहुत अच्छे हो किस्मत के तो अलग बात है, आपके तुक्का सही लग गए, वरना इस एग्ज़ाम को प्रॉपर टाइम चाहिए होता है, ठीक है। तो आप अच्छे से टाइम दो, अगर आपके पास टाइम है तो वेस्ट ना करो कि हम दस दिन पहले से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर दो अभी से। दूसरी बात आपको क्या करनी है, ये सोच के नहीं पढ़ना है कि इतना हल्का सा पढ़ लेंगे हो जाएगा। बहुत कभी-कभी डीप क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी-कभी बहुत ऊपर के क्वेश्चन आ जाते हैं। पिछले दो साल में बहुत आसान आया और इस साल पेपर काफ़ी टफ कर दिया, तो कभी भी पेपर का पैटर्न बदल सकता है, कभी भी वो पेपर को हाई कर सकते हैं, लो कर सकते हैं। तो आपको अपने आप को प्रिपेयर रखना है कि कैसा भी पेपर आ जाए, इजी या टफ आएगा, हम उसको कर लेंगे। इसके लिए आप क्या करोगे कि कुछ भी छोड़ना नहीं है पढ़ते टाइम कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इस तरीके का नहीं करना है। जितना मैंने बताया आपको कि लूसेंट का ज्योग्राफी, जो पॉलिटी वाला पोर्शन है, हिस्ट्री वाला पोर्शन, वो तो ज़रूर ज़रूर कर लेना, मिसलिनियस वाले जो क्वेश्चन है वो सब कर लेना, ठीक है।
शॉर्टकट्स लेके नहीं चलना कि इतना पढ़ लेंगे यही आएगा, किसी को नहीं पता होता है क्या आएगा, ठीक है। फिर अब देखेंगे हम difference between BA program and BA political honours. बहुत सारे लोगों को बीए प्रोग्राम के बारे में पता नहीं होता, फिर जब entrance के बाद उनको सेकंड प्रेफरेंस मिल जाती है उनकी, तो वो हेजिटेट करते हैं एडमिशन लेने में कि बीए प्रोग्राम उनको छोटी चीज़ लगती है, यार मेरा पॉलिटिकल ऑनर्स में नहीं हुआ बीए प्रोग्राम में हुआ तो छोटी चीज़ लगती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। बीए प्रोग्राम अपने आप में बहुत ही मज़े की चीज़ है। देखिए, जामिया में एडमिशन के बाद कोई भी कोर्स हो, कोई भी बीए का कोर्स हो, आपने एडमिशन लिया, वहाँ पे आपको तीन कंपलसरी सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं फर्स्ट ईयर के लिए। बस फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के लिए तीन कंपलसरी सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, जनरल इंग्लिश, जनरल उर्दू, और आपके पास ऑप्शन होता है इधर आप इस्लामियात पढ़ो, हिंदी एथिक्स पढ़ो या इंडियन रिलीजन कल्चर पढ़ो। ये तो रही कंपलसरी सब्जेक्ट की बात कि आपको पढ़नी ही पढ़नी है, ठीक है। ये आपको सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर के लिए पढ़ना होता है। फिर एक सब्जेक्ट होता है सीबीसीएस का। सीबीसीएस सब्जेक्ट पूरे सिक्स सेमेस्टर पढ़ने होते हैं। यहाँ पर आपके पास चॉइस होती है, हर साल एक लिस्ट निकलता है सीबीसीएस सब्जेक्ट्स का, और आपको जो दिल करे उस लिस्ट से आप अपना सब्जेक्ट चूज़ कर लो। कहने का मतलब है सीबीसीएस आप अपने मन से कुछ भी लेके पढ़ सकते हो। जो डिफरेंस होता है प्रोग्राम ऑनर्स के बीच में वो होता है कोर सब्जेक्ट्स में। तीन कोर सब्जेक्ट्स होते हैं, थ्री कोर सब्जेक्ट जो आपको सिक्स सेमेस्टर के लिए पढ़ने होते हैं। ये मान के चलो ये आपके मेन सब्जेक्ट्स होते हैं। तो जो प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स होते हैं, नहीं जो पॉलिटिकल साइंस वाले स्टूडेंट्स होते हैं, उनको तीन कोर सब्जेक्ट्स में सिर्फ पॉलिटिकल साइंस का ही पार्ट पढ़ना होता है। फॉर इंस्टेंस अगर उनके पास तीन कोर सब्जेक्ट है तो वो पॉलिटिकल थियरी पढ़ रहे हैं, वर्ल्ड पॉलिटिक्स पढ़ रहे हैं, इंडियन पॉलिटिक्स पढ़ रहे हैं। ये क्या है, तीनों पॉलिटी का ही पार्ट है, राइट। तो कोर सब्जेक्ट में उनको पॉलिटी ही पढ़नी है, different different branches of polity. लेकिन जो प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास ऑप्शन होता है कि वो तीन अलग अलग सब्जेक्ट्स लेके पढ़ सकते हैं, लाइक हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, तीनों अलग अलग सब्जेक्ट हैं। साथ ही बस ये इतना नहीं है कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपके पास बहुत लंबी लिस्ट होती है। आप साइकोलॉजी लेके पढ़ो, सोशियोलॉजी लेके पढ़ो, जो जो दिल करे आपका तीन सब्जेक्ट्स आप ले सकते हो, ठीक है। तो डिफरेंस कहाँ आया, जो ऑनर्स वाले बच्चे हैं, पॉलिटिकल ऑनर्स के बच्चे हैं, तो उनको तीन कोर सब्जेक्ट जो पढ़ने हैं वो पॉलिटी के ही पढ़ने हैं। लेकिन जो बीए प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास ऑप्शन होता है कि वो हिस्ट्री लेके पढ़ें, पॉलिटिकल साइंस लेके पढ़ें, इकोनॉमिक्स लेके पढ़ें, ज्योग्राफी लेके पढ़ें, जो लेना चाहें वो ले सकते हैं। तो जो फ़ायदा मैं बताऊंगी वो ये है कि अगर आप बीए प्रोग्राम लेते हो तो आपको डाइवर्सिटी पढ़नी हो, अलग अलग सब्जेक्ट, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ने का मौका मिलता है। लेकिन आप ऑनर्स पढ़ते हो तो आप एक ही सब्जेक्ट में बंध कर रह जाते हो। कुछ लोग कहते हैं कि प्रीलिम्स की प्रिपरेशन के लिए बीए प्रोग्राम बहुत अच्छा, अगर आप यूपीएससी के एस्पिरेंट हो तब की बात है कि अगर प्रीलिम्स की प्रिपरेशन के लिए बीए प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है, और कुछ लोग ऑनर्स इसलिए लेके चलते हैं कि हमारे मेंस की प्रिपरेशन के लिए बेटर होगा, क्योंकि मेंस में एक ही सब्जेक्ट का एग्जाम देता हो देना होता है और प्रीलिम्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के होते हैं। तो आप डिसाइड करो कि आपको मेंस की प्रिपरेशन करने के लिए ऑनर्स लेना है या प्रोग्राम की प्रिपरेशन के लिए प्रीलिम्स लेना है। So this was all for today. Thank you everyone. अगर आपको वीडियो पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगी वीडियो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर।